बहुत बहुत स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने ही चैनल Crick Bolly पर। जहां दोस्तों अपने पिता धर्मेन्द्र को कोई भी अवार्ड न मिलने से काफी निराश दिखे बॉबी देओल, और बॉबी देओल ने कई बातें ऐसी कही है जो कि काफी इमोशनल कर देने वाली है और दिल को छू लेने वाली है। दोस्तों अगर आप धर्मेन्द्र साहब और बॉबी देओल को एक बेहतरीन अभिनेता मानते हो तो इस वीडियो को दिल से लाइक कर देना। बात करेंगे आज इसी के बारे में, तो बस आप इस वीडियो के साथ बने रहिएगा। दोस्तों बॉबी देओल कहते हैं कि मेरे पिता वेटरन एक्टर धर्मेन्द्र जो कि एक लेजेंड है, उन्हें आज तक एक भी बेस्ट एक्टर का अवार्ड नहीं मिला है और मैं यही देखते हुए बड़ा हुआ हूं और मुझे नहीं लगता कि उनके पिता धर्मेन्द्र को किसी भी अवार्ड की जरूरत है। क्लास ऑफ 83 और आश्रम जैसी वेब सीरीज में अपनी एक्टिंग का लोहा मनवा चुके बॉबी देओल एक बार फिर सुर्खियों में है। दरअसल वेब सीरीज आश्रम के लिए हाल ही में बॉबी को बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला है। इस मौके पर मीडिया ने उनसे जानना चाहा कि उनके लिए यह अवार्ड कितना मायने रखता है। इस सवाल का जवाब देते हुए बॉबी देओल ने इमोशनल कर देने वाली बात कही है। बॉबी देओल कहते हैं कि मेरे पिता वेटरन एक्टर धर्मेन्द्र जो कि एक लेजेंड है, उन्हें आज तक एक भी बेस्ट एक्टर का अवार्ड नहीं मिला है और मैं यही देखते हुए बड़ा हुआ हूं और मुझे नहीं लगता कि उनके पिता या उनको किसी भी अवार्ड की जरूरत है। बॉबी आगे कहते हैं कि उनके पिता धर्मेन्द्र को लोगों का प्यार मिला, यही उनके लिए सबसे बड़ा अवार्ड है। मुझे लगता है कि अवार्ड तब तक स्पेशल बनता है जब आपके फैंस खुश हो। बॉबी ने खुद को मिले अवार्ड को प्रति आभार भी व्यक्त किया है और कहा है कि बतौर एक्टर मैं खुद को पोटेंशियल मैं सम-, समझता हूं और ये समझता हूं कि ताकि इसका बेस्ट इस्तेमाल कर सकूं। मैं शुक्रगुजार हूं, इसके लिए मुझे अवार्ड मिला है। मेरे सभी फैंस को शुक्रिया जिनकी वजह से ये संभव हो सका है। तो दोस्तों कुछ इस तरह की बातें की है धर्मेन्द्र साहब के बारे में बॉबी देओल ने। तो आपको इसमें क्या है कहना, आपकी इसमें क्या है राय, कमेंट में जरूर बताइएगा। Thank you.